Hello everyone, CL classes में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो सेशन में हम डिस्कस करने जा रहे हैं homophones की, और आज के इस वीडियो सेशन में हम तमाम ऐसे वर्ड्स सीखेंगे जो आपको हमेशा कंफ्यूज करते रहते हैं। तो my dear friends, ये होमोफोन सेशन पे मेरा तीसरा वीडियो है और इसके पहले ऑलरेडी मेरे चैनल पे homophones टॉपिक पे दो वीडियो अपलोड किए जा चुके हैं। यदि आपने अभी तक उन वीडियो को नहीं देखा है तो कृपया आप चैनल पे जाकर के उस वीडियो पे विजिट कर सकते हैं। तो देर न करते हुए चलिए शुरू करते हैं। Let's get started. तो my dear friends, आज homophones के इस वीडियो सेशन में आपके सामने आपके स्क्रीन पे जो आपके लिए पहला वर्ड है एलिजिबल। एलिजिबल एक एडजेक्टिव है, मीन्स फिट और प्रॉपर टू बी चूजन, यानी कोई भी चीज़ चुनने के योग्य होती है तो वो एलिजिबल होती है। For example, only people over 18 are eligible to vote. Bharat में ये प्रावधान है कि जो जिनकी उम्र 18 साल की हो गई है वही वोट कर सकते हैं। और इसी के सिमिलर एक और वर्ड आपको देखने को मिल जाता है एलिजिबल। ये एक एडजेक्टिव है और इसका मतलब है that can't be read, जिसे हम पढ़ नहीं सकते हैं उसको हम एलिजिबल बोलते हैं। For example, her handwriting is illegible so I can't read. उसकी जो हैंडराइटिंग है वो एलिजिबल है इसलिए मैं उसे पढ़ नहीं सकता। आपके सामने आपके स्क्रीन पे जो अगला नया वर्ड है एप्राइज। एप्राइज एक वर्ब है, मीन्स टू इन्फॉर्म, यानी सूचना देना या सूचित करना को हम एप्राइज कहते हैं। For example, you should apprise the police if you are threatened. यदि आपको कोई धमकी देता है तो आपको पुलिस को इन्फॉर्म करना चाहिए या एप्राइज करना चाहिए। और इसी के सिमिलर एक और वर्ड देखने को मिल जाता है एप्राइज। एप्राइज ये भी एक तरह का वर्ब है, मीन्स टू ऑब्जर्व समथिंग, यानी किसी चीज को ऑब्जर्व करना, एनालिसिस करना, ये एप्राइज कहलाता है। For example, apprise the passage and find out correct answer. जो आपके सामने पैसेज दिया गया है उसको एप्राइज करो, एनालिसिस करो और सही उत्तर ढूंढ निकालो। आपके सामने आपके स्क्रीन पे अगला नया वर्ड है शोर। शोर एक वर्ब है। शोर मीन्स होता है फ्लाई करना, यानी उड़ना। For example, you can see many soaring birds in the morning. आप सुबह सुबह देख सकते हैं कि आकाश में बहुत सारी चिड़िया जो है शोरिंग करती हैं, मतलब उड़ती हैं। इसी के सिमिलर एक और वर्ड है S O you are, sour. यह एक एडजेक्टिव है और मैं उम्मीद करता हूं इस वर्ड को आप ऑलरेडी जानते होंगे। सोर मीन्स होता है टार्ट या एसिडिक, यानी कोई भी चीज खट्टा होता है तो उसको हम बोलते हैं sour. For example, you should take sour fruit to increase vitamin C. यदि आपको विटामिन सी की ज़रूरत है, आप विटामिन सी अपने शरीर में बढ़ाना चाहते हैं विटामिन सी का लेवल, तो आपको खट्टे फल लेना चाहिए। और इसी के सिमिलर एक और वर्ड देखने को मिल जाता है S H O R E, shore. Shore एक नाउन है, इसके मीन्स होता है कोस्ट या कोस्टलाइन, मतलब जो समुद्र का किनारा होता है तो उसको हम बोलते हैं shore. For example Thal Ghat and Bhor Ghat is western shore of India. जो थाल घाट और भोर घाट हैं वो भारत का जो पश्चिमी छोर है वहां पे पाए जाते हैं। और इसी के सिमिलर एक और वर्ड आपको देखने को मिल सकता है S O R E, sore. Sore एक नाउन है, मीन्स वाउंड, मतलब जो चोट होता है, घाव होता है, उसको भी हम बोलते हैं sore. For example put a proper medicine on your sore और it may be cause of danger. आप अपने, अपनी चोट पे एक उचित जो प्रॉपर एक सुटेबल मेडिसिन का प्रयोग करें, अन्यथा ये आपकी खतरे का कारण बन सकता है। चलिए अगले वर्ड की तरफ चलते हैं और देखते हैं आपके सामने आपकी स्क्रीन पे एक और वर्ड देखने को मिल गया, tough, T O U G H. Tough एक एडजेक्टिव है और इसका मीन्स होता है कोई चीज़ हार्ड हो, कठोर हो, मजबूत हो, ठोस हो, तो उसको हम बोलते हैं tough. For example this work is very tough, यानी ये काम जो है काफ़ी कठिन है। और इसी के सिमिलर एक और वर्ड जो है जो सेम प्रोनाउंसिएशन कंटेंट्स करते हैं, tuff, T U double F, tuff. Tuff एक नाउन है, मीन्स पार्ट्स ऑफ रॉक। यह एक चट्टान का टुकड़ा होता है। ये हर चट्टान को नहीं, जो वोल्केनो होती है, जो ज्वालामुखी होती है, उससे जो चट्टानें बनती हैं तो उस चट्टान के टुकड़ों को हम बोलते हैं tuff. For example if you want to see tuff you should visit Italy. यदि आप टफ देखना चाहते हैं तो आपको इटली विजिट करना चाहिए, क्योंकि आपने सुना होगा कि बहुत सारा वोल्केनो विस्फोट जो है इटली में ही होती रहती हैं। तो homophones के इस कड़ी में आपके सामने आपके स्क्रीन पे अगला जो वर्ड है डिसीज। डिसीज एक नाउन है, मीन्स इलनेस, मतलब जो बीमारी होती है उसको हम बोलते हैं disease. For example my father had cancer disease so he left us soon. मेरे फादर्स को कैंसर डिजीज था इसलिए वो इतनी जल्दी छोड़ गए। और इसी के सिमिलर एक और वर्ड आपको देखने को मिल जाता है डिसीज। डिसीज एक नाउन है, मीन्स डेथ, जो मृत्यु होती है उसको हम बोलते हैं disease. For example disease can't be avoid, यानी जो मृत्यु होती है उसको टाला नहीं जा सकता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आपके सामने एक और वर्ड आपके स्क्रीन पे दिख रहा है डिप्रिकेट। डिप्रिकेट एक वर्ब है और इसका मतलब होता है प्रोवोक करना, रिफ्यूज करना, यानी किसी चीज का विरोध करना। For example she always deprecate me but I know she always support me. वो हमेशा मेरा विरोध करती है, मुझ-, लेकिन मुझे पता है कि वो मेरा सपोर्ट करती है।
और इसी के सिमिलर, हालांकि थोड़ा सा प्रोनाउंसिएशन में डिफरेंस है, आपके सामने आपका अगला वर्ड है डिप्रिशिएट। डिप्रिशिएट एक वर्ब है, मीन्स रिड्यूस प्राइस। यदि किसी भी चीज़ का कीमत कम करना होता है या कीमत कम करने को हम बोलते हैं depreciate. For example, if you want to sell your bike you should depreciate its price. यदि आप अपने बाइक को बेचना चाहते हैं तो आपको उसकी कीमत जो है डिप्रिशिएट करना हो जाएगी, उसकी कीमत कम करना चाहिए। और आपके सामने इस कड़ी में अगला वर्ड है डिजर्ट। डिजर्ट एक वर्ब है, मीन्स एब्ज्योर करना, किसी चीज़ को त्यागना, छोड़ देना या किसी चीज़ को दूर कर देना होता है desert. For example, she deserted me alone in my misfortune. उसने मेरी मुसीबतों में, मेरे बुरे दिन में मेरा साथ छोड़ दिया। और इसी के सिमिलर एक और वर्ड देखने को मिल जाता है डिजर्ट। डिजर्ट, हालांकि ये दोनों का जो स्पेल है वो सेम है, लेकिन ये जो दूसरा डिजर्ट है ये एक नाउन है, मीन्स ड्रियरी, जो निर्जन होता है, जो जहाँ पे वनस्पतियाँ नहीं पाई जाती हैं, वो एक बहुत बड़ा भूभाग जहाँ पे रेत होता है, सैंड होता है, बालू होते हैं और समुद्र, नदियाँ और जल का दर्शन नहीं होता है, तो उसको हम बोलते हैं desert. For example, Sahara is the largest desert in the world. जो सहारा है इस संसार का सबसे बड़ा डिजर्ट है। और डिजर्ट के सिमिलर एक और डिजर्ट देखने को मिल जाएगा, D E double S E R T, desert. Desert, ये भी डिजर्ट एक नाउन है, means the, the sweet which is taken after meal, यानी भोजन करने के बाद जो भी मीठा हम लेते हैं उसको हम बोलते हैं dessert. For example, I have dessert after each meal. मैं हर मील के बाद, हर भोजन के बाद जो है डिजर्ट लेता हूँ। आपके सामने आपकी स्क्रीन पे आपके लिए अगला वर्ड है कजिन। कजिन एक नाउन है, मीन्स अंकल सन, यानी आपके, आपके मामा, बुआ, चाचा का लड़का आपका कजिन कहलाता है। For example, my cousin's name is mister Narendra Yadav. मेरे कजिन का नाम है मिस्टर नरेंद्र यादव। और इसी के सिमिलर एक और वर्ड है cozen, C O Z E N. Cozen एक वर्ब है, मीन्स किसी को चीट करना, ब्रोक करना, लूटना, कि, किसी के साथ धोखा करना, तो ये कजिन कहलाता है। For example, don't cozen someone, यानी किसी के साथ हमें चीट नहीं करना चाहिए, धोखा नहीं देना चाहिए। आपके सामने आपके स्क्रीन पे अगला नया वर्ड है इंक्वायर। इंक्वायर एक वर्ब है। Inquire means ask for something, यानी किसी चीज का जांच पड़ताल करना, पूछताछ करना, ये इंक्वायर कहलाता है। For example, you should inquire about the price before buying something. आपको कुछ भी खरीदने से पहले उसकी कीमत पता कर लेनी चाहिए। और इसी के सिमिलर एक और वर्ड देखने को मिल जाता है inquire, I N Q U I R E, inquire. हालांकि अमेरिकन इंग्लिश में ये दोनों वर्ड का यूज एक ही तरीके से होता है, एक ही पोजीशन पे एक दूसरे के पोजीशन ले सकते हैं ये वर्ड। हालांकि जो ये इंक्वायर है, हम इंक्वायर का प्रयोग जो है काफ़ी फॉर्मली करते हैं। इंक्वायर मीन्स होता है इन्वेस्टिगेशन या observation. For example, police inquired about the matter what happen on that day. उस दिन क्या घटित घटना हुई थी उसके बारे में पुलिस ने इंक्वायरी किया, यानी पुलिस ने छानबीन किया, जांच पड़ताल किया। आपके सामने आपके स्क्रीन पे अगला नया वर्ड है कैपिटल। कैपिटल एक नाउन है। The word capital in politics and geography refer to the town और city that is the official centre of country's government. जो ये कैपिटल वर्ड है इसे हिंदी में हम राजधानी कहते हैं और ये एक ऐसे शहर और ऐसे कस्बे को डिनोट करता है जहां से उस देश की गवर्नमेंट लीड करती है। For example, New Delhi is capital of India. New Delhi Bharat की राजधानी है, भारत की कैपिटल है। और इसी के सिमिलर एक और वर्ड है कैपिटल। अगर इकोनॉमिक्स में बात करें तो capital means the money और wealth which is use to start a business, यानी किसी भी बिजनेस को शुरू करने के लिए जो पूंजी लगाया जाता है, जो पैसा या धन लगाया जाता है, उसको हम इकोनॉमिक्स में कैपिटल कहते हैं। और इसी के सिमिलर एक और वर्ड आपको देखने को मिलता है capital, C A P I T O L, capital. Capital एक नाउन है। It refer to a building और complex of building where the government means to make law, यानी एक ऐसी बिल्डिंग जहां पे किसी देश का कानून बनाया जाता है तो उसको हम कैपिटल बोलते हैं। For example, parliament is the capital of India. जो पार्लियामेंट है, जो संसद है, जो संसद भवन है, वो भारत का कैपिटल है। तो माय डियर फ्रेंड्स, ये रहे आज के सेशन के लिए कुछ खास वर्ड जिन पे हमने डिस्कस किया। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।